हेलो दोस्तों डेटनेर उसमें आप लोग का स्वागत है और आज की डेक्टनों शुरू करते हैं उससे पहले अगर आपने मेरी दुपैर की जीयो एजीयम 2019 वाली वीडियो नहीं देखिए तो जाके देख लेना मैंने बहुत ही डीटेल में वीडियो बनाया हूँ और एक और वीडियो उसके उपर में बनाने वाला हूँ आने वाले समय में डिस्क्रिप्शन कमेंड में में लिंक देता हूँ आप जाके देख लेना दोस्तों आज दिल में एक सवाल करने की इच्छा जाग रही है मेरे पास और बैंट फाइफ है मी बैंट फोर भी है मैं बहुत जिल आज करते हैं तो पहले के बात करते हैं यहाँ पर एमजान से अमेजान ने इंडिया के अंदर अपने यह नया मार्केट प्लेश एप स्टोर जो लॉंच करते हैं जी हां और यह हम सबी लोगों के लिए है यह उन लोगों के लिए जो online business करते हैं मतब जैसे की specially sellers और developers के लिए उन्होंने लेकिया गया है और इस जो app store ना आपको अभी फिलाल के लिए उसमें 100 apps पहले से मिल जाएगे जिन में से आपको ऐसे apps है यह दोस्तों कि जो sellers है उनको text से regarding inventory manage करना हो और अच्छे खासे rates निकलवाना हो या उनके business को manage करना हो वो सारी चीज़ों के apps आपको उसमें मिलेगी जिससे आपका काम बहुत आसान होगा ज्यादा effort आपको डालना नहीं पड़ेगा जिहां तो यह specially उन लोगों के लिए आ चुका है तो marketplace app store ओफिशली इंडिया में आ चुका है sellers developers के लिए अगर आपको नहीं पता तो या फिर अगर आप उस चीज़ में interest रखते हैं तो आप जाके इस app का इस्तेमाल कर सकते हैं तो आप दोस्तों शाओमी की तरफ से आया है इस launch रिगारिंग आप देख सकते नीचे लिखा है hashtag 48 megapixel android 1 बाजू में डेट लिखे गई और ऊपर 3 दिखाया जा रहा है obviously तो यह 3 है Mi A3 और 3 camera जो बरापर देखें कैसा उन्होंने लगा के रखें मतलब obviously आपको इसमें triple camera देखने को मल रहा है यह वही phone चायना वाला जो Mi CC9E बनके था इंडिया में वह Mi A3 बनके आ रहा है जिसका unboxing भी हमें हमारे चैनल पर किया था यहाँ पर काट देता हूँ आप जाके देख लेना बहुत ही मज़ा आएगा मेरे पास भी आएगा अब देखते इंडियन pricing यहाँ पर क्या होती है यह तो मैं आपको एक इस तरह को ही बता दूँगा आप अपने WhatsApp को lock unlock कर सकते हैं अगर आप जब यह lock हो जाएगा उसके बाद भी आपको notification और calls वगरा आएगा लेकिन जो main app है वो fingerprint से lock रहेगा आप उसको unlock करेंगे और वो काम करेगा तो अच्छी चीज़े काफी cool और handy है Android के बीटा में और बहुत जल्दी officially आपको मिल जाए दोस्तों पांस दिन में ये पूरा के पूरा sold हो गया जी हाँ श्टॉक ही खतम हो गया अब वापस उसको restock करने वाले मतलब सोच लो Honor Band 5 को इतना लोगों ने purchase किया जो ये पूरा के पूरा sold होगा जो मेरे पास यहाँ पर ये Mi Band 4 भी है एक comparison करूँगा इसका लेकिन देखो दोस्तों कितना ज्यादा चल रहे है Honor Band 5 वैसे क्या आपने purchase किया आपको interest था आप मुझे जरुट से comment करके बता सकते हैं तो यहाँ दोस्तों Realme की तरफ से ख़बर आ रही है और आज की सबसे बड़ी ख़बर यही है दोस्तो Realme 5 Pro का एक नया poster officially ट्विटर पर Realme ने और माध sensor नहीं मिलेगा वो शायद से दूसरा कोई phone होगा जो आपको October के पहले देखने को मिलेगा तो यह चीज़ अभी हापर फिलाल के लिए सामने निकल कर आईए देखते हैं दोस्तो Realme 5 Series वाले स्मार्टफोन कितने तगड़ होते हैं वैसे उन्होंने यह बता है कि उस price segment में Realme GM 2019 हुआ उसके बाद हमें पता है बहुत कुछ हुआ है जियो ने क्या क्या नहीं किया है लेकिन उसमें जो एक चीज़ निकल कर आई थी first day first show वाली उसमें ना जियो से थोड़ा मतलब जियो ने करने के बाद थोड़ा यह theaters में पंगा हो गया वैसे PVR और Anox वाले यह बोलते यह जैसे कि Netflix और Amazon India में ऐसी चलता है दो महने बाद उसके नहीं चले जाती है US और Europe में तो कुछ-कुछ जगाओं पर यह हुआ था first day first show लेकिन उसको ज़्यादा priority नहीं दी गई थी France में तो ऐसा कानूने के 36 months के बाद जाती है दूसरे platform पर ठेटर से निकल के सोच लो इतना लंबा gap लेकिन यहाँ पर दो महने इंडिया में minimum होता है एक्सक्लूजिव उन्होंने बता है कि एक law है अब यह जब जियोंने first day first show की बात करी है तो मुझे नहीं पता यह कैसे काम करेगा जो की mid 2020 से आएगा और यह जो ठेटर वाले ना यह एंदम tension में आ चुके है इसे आपको क्या लगता है इन दोनों के war की बिच में कौन सही है कौन गलत है आप मुझे जरूर से comment करके बता सकते हैं तो गूगल की तरफ से खबर आ रही है और गूगल यहाँ पर एक नए feature पर काम कर रहा है और यह बहुत ही कमाल का feature है इससे हम सभी लोगों का जो browsing experience है वो बहुत safe और secure यहाँ पर हो सकता है इसको बोलते है passwordless login और गूगल अब इसको test कर रहा है इसके बाद यह बहुत सारे browsers आ जाएगा उसके बाद आप directly जाएए आपको login करने के जरुवत नहीं है आपको अपने ID password डालने के जरुवत नहीं fingerprint से एक बड़ टच करो और सीधे सीधे आप उसमें login कर सकते हैं बहुत सारी websites होती जहाँ पर आपको login करना पड़ता है यहाँ पर आपको वैसे नहीं करना पड़ेगा नॉर्मली जो banking app यूज करते हैं या कोई ऐसा app होता है आप लोग जाते है fingerprint लगा तो सीधा उसको आप यूज करते हैं वैसे ही यहाँ पर होने वाला है दोस्तों जो बहुत ही कमाल होगा फिलाल कि लोगने password.google.com पर तो वहाँ पर तो काम कर रहा है आप उसके बाद बहुत सारी ऐसी website होगी जहाँ पर आप डायरेक्ली आप जाईए लेकिन यह Android phone होगा आपके उससे यह काम लिया जाएगा जो बहुत ही मज़ा आने वाली इसमें वैसे इसके बारे मापका क्या है मुझे बहुत ही कमाल का ल इस देखने को बर रही है अब इस Samsung इनको replace करके graphene battery यहाँ पर जो लेके आएगा और यह दोस्तो आदे घंटे में आपके phone को full charge कर देगा इसकी खासे एक और यह होने वाली है दोस्तों कि आपकी battery long lasting होगी ज्यादा गरम भी नहीं होगी तो मतलब जो एक dream ताना हम सभी वाला है Samsung ऐसा बोर रहा है जो Samsung की upcoming flagship phones आएंगे S11 बगरा में शायद आपको देखनी को मिल सकता है काम तो चल रहा है 2020 या फिर highest possibility 2021 में आपको ऐसे smartphone Samsung की तरफ से मिलेंगे जिनमें यह वाली battery होगी वैसे बहुत ही कवाल की technology है और कहां से कहां हम जा रहे है आप देख सकते इ आप बताया है कि 14 अगस्ट याने की कल HTC अपने एक नया smartphone launch करेगा आप दोस्तों इतना hype create नहीं हुआ है इतना भी ज्यादा नहीं हुआ है समतलब यही पता चल रहा है कि कचरा होने वाला है फिर से एक बार क्योंकि पहले HTC हरकत किया था और फिर से वापस आया है वापस स करके वो निकल देंगा इतना ज्यादा hype नहीं हो तो समझ देने का यही सीने 14 अगस्ट कल ही एक नया phone launch कर रहा है आप यह देखते कौन सा phone है क्या price होगी वैसे मैं आपको कल ही अपने टेक नूस में बता दूँगा क्या आपको बता है कि वर्ड का सबसे पहला 5G smartphone कौन सा थ ZTE ने 25 वर्वरी को MWC में अपने XN10 5G Pro वाले smartphone को launch किया था और यह वर्ल का सबसे पहला 5G smartphone था मिलते हैं आप से अगले वीडियो में अगने वीडियो के साथ टिल ने वे ग्रेट डेए और अल्वेस कीप स्मालिग